नमस्कार, मैं हूं वीरेंद्र द्विवेदी और आप देख रहे हैं Adhikar Express. योगी आदित्यनाथ की सरकार ने उच्च न्यायालय से झटके के बावजूद नागरिकता संशोधन कानून को लेकर हुई हिंसा के आरोपियों के पोस्टर लगाने पर अडिग है। योगी आदित्यनाथ की सरकार ने इसके लिए उत्तर प्रदेश लोक तथा निजी संपत्ति क्षति वसूली अध्यादेश 2020 को पास कर दिया है। इसके तहत आंदोलनों और प्रदर्शनों के दौरान सार्वजनिक या निजी संपत्ति को नुकसान पहुंचाने पर दोषियों से वसूली भी होगी और उनके पोस्टर भी लगाए जाएंगे। इसके लिए उत्तर प्रदेश की योगी सरकार संपत्ति क्षय दावा अधिकरणों का गठन करेगी। हालांकि अभी संपत्ति के कानून नुकसान की भरपाई के लिए अध्यादेश में नियमावली तय होना बाकी है। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में अभी तक इस तरह का कोई विधेयक या कानून नहीं था जिसकी मदद से सरकारी संपत्तियों को हुए नुकसान की भरपाई आरोपियों से की जा सके। उत्तर प्रदेश ऐसा कानून बनाने वाला पहला प्रदेश होगा जो दंगाइयों को केवल जेल में ही नहीं बंद करेगा, बल्कि उनकी संपत्ति जब्त करके उन्हें सड़क पर ला देगा, ताकि अगली बार वह हिंसा करने से पहले सौ बार सोचें। सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि इस अध्यादेश के तहत गठित होने वाला अधिकरण काम कैसे करेगा। दैनिक जागरण में छपे समाचार के अनुसार योगी आदित्यनाथ की सरकार राजनीतिक जुलूसों, विरोध प्रदर्शनों, आंदोलन आंदोलनों के दौरान सार्वजनिक और निजी संपत्तियों को नुकसान पहुंचाने वालों से क्षतिपूर्ति वसूलने के लिए संपत्ति क्षय दावा अधिकरणों का गठन करेगी। दावा अधिकरण को सिविल न्यायालय की सभी शक्तियां प्राप्त होंगी और वह उसी रूप में काम करेगा। उसका फैसला अंतिम होगा और उसके खिलाफ किसी न्यायालय में अपील नहीं की जा सकेगी। क्षतिपूर्ति हुई निजी संपत्ति के मालिक को संबंधित थाना अध्यक्ष या थाना प्रभारी से ऐसी रिपोर्ट की प्रति हासिल करने के बाद अपनी दावा याचिका तीन माह के अंदर दाखिल करनी होगी। मुआवजे के लिए दाखिल किए जाने वाले आवेदन या दावा याचिका के साथ न्यायालय फीस स्टैंप के रूप में पच्चीस रुपए का फीस लेगा। मुआवजे से भिन्न सभी आवेदन पचास रुपए के न्यायालयी फीस स्टैंप के साथ स्टाम्पित होंगे। समन किए गए प्रत्येक साक्षी या पक्षकार के लिए सौ रुपए की प्रक्रिया फीस न्यायालयी फीस स्टैंप के रूप में होगी।
दावा याचिका में संपत्ति को नुकसान पहुंचाने वाले या इसके लिए उकसाने वाले पुलिस की रिपोर्ट में नामित लोग, विरोध प्रदर्शनों को प्रायोजित करने वालों को प्रतिवादियों के तौर पर शामिल किया जा सकता है। आवेदन में 30 दिन के विलंब को अधिकरण माफ कर सकता है यदि आवेदक इसी की सही वजह बताता है। अधिकरण प्रतिवादियों को आवेदन की प्रति के साथ आवेदन पर सुनवाई करने की तारीख की नोटिस भेजेगा। प्रतिवादी पहली सुनवाई या उससे पहले या नोटिस तामील किए जाने की तारीख से 30 दिनों तक दावा की गई क्षतियों के बारे में लिखित विवरण देना होगा। यदि प्रतिवादी उपस्थित नहीं हुआ तो अधिकरण उसके खिलाफ एक पक्षीय कार्रवाई करेगा। पक्षकार के आवेदन या अन्य वाजिब कारणों से अधिकरण समय-समय पर सुनवाई स्थगित कर सकता है। किसी भी स्थिति में एक पक्षकार को तीन महीने से ज्यादा का स्थगन नहीं दिया जाएगा। दावा अधिकरण से ऐसे प्रतिवादी की संपत्ति को कुर्क कर लेगा, साथ ही प्राधिकारियों को निर्देश देगा कि वह प्रतिवादी की संपत्ति नहीं खरीदने के बारे में सार्वजनिक रूप से बड़े पैमाने पर चेतावनी जारी करें और इसके साथ उसका नाम, पता व फोटोग्राफ प्रकाशित करें। अधिकरण क्षतिपूर्ति की धनराशि के लिए कलेक्टर को प्रमाण पत्र जारी कर सकता है। कलेक्टर उसकी वसूली भू राजस्व के बकाये की तरह करेगा। अधिकरण अनुकरणीय क्षति के तौर पर मुआवजे की दोगुनी धनराशि भी वसूलने का आदेश दे सकता है। अधिकरण जांच और नुकसान के आकलन के लिए दावा आयुक्त की तैनाती कर सकता है। दावा आयुक्त अपर जिला मजिस्ट्रेट स्तर के निचले स्तर का अधिकारी नहीं होगा। अधिकरण दावा आयुक्त की मदद के लिए प्रत्येक जिले में राज्य सरकार द्वारा नियुक्त पैनल से एक एक सर्वेयर भी नियुक्त कर सकता है, जो नुकसान के आकलन में तकनीकी विशेषज्ञ की भूमिका निभाएगा। दावा आयुक्त तीन महीने या बढ़ाई गई अवधि के भीतर अधिकरण को रिपोर्ट सौंपेगा। अधिकरण पक्षकारों की सुनवाई के बाद दायित्व तय करेगा। दावा अधिकरण में सदस्यों की संख्या राज्य सरकार जैसा उचित समझे उतनी होगी। जहां दो या दो से अधिक सदस्य हों, वहां उनमें से एक सदस्य की नियुक्ति अध्यक्ष के रूप में की जाएगी। अधिकरण का अध्यक्ष रिटायर्ड जिला जज और सदस्य अपर आयुक्त स्तर का अधिकारी होगा। किसी क्षेत्र के लिए दो या उससे अधिक अधिकरण गठित किए जाने पर वहां राज्य सरकार उनके बीच कार्य का आवंटन कर सकती है।
वहीं अमर उजाला से बातचीत के दौरान उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीश डीपी सिंह का कहना था कि नया अध्यादेश संविधान के अनुच्छेद 14 पर खरा उतरना चाहिए। संसद व विधानसभा को कानून लाने का अधिकार है, लेकिन किसी भी अपराध में दंड अपराध के समय प्रभावी कानून के तहत निर्धारित होता है। नोटिफिकेशन जारी होने की स्थिति से ही नए कानून को प्रभावी माना जाएगा। यहाँ देखना होगा कि कानून भूतलक्षी प्रभाव का है या आगे का है। अब आपके लिए यह भी जानना आवश्यक है कि सर्वोच्च न्यायालय ने सन 2009 में राजनीतिक धरना, प्रदर्शन, बंद और हड़ताल के दौरान उपद्रवियों द्वारा सरकारी एवं निजी संपत्ति को नुकसान को लेकर कुछ दिशा निर्देश जारी किए थे, जिसमें कहा गया था कि विरोध प्रदर्शन की वजह से बड़े पैमाने पर सार्वजनिक या निजी संपत्ति को नुकसान पहुंचाने पर उच्च न्यायालय स्वतः कार्रवाई कर सकता है। सार्वजनिक संपत्ति के नुकसान होने की स्थिति में सारी जिम्मेदारी नुकसान करने वाले आरोपी की होगी। आरोपी को खुद को निर्दोष साबित करना होगा। निर्दोष साबित होने तक न्यायालय उसे जिम्मेदार मानेगी। और नरीमन समिति ने कहा था कि ऐसे मामले में दंगाइयों से सार्वजनिक संपत्ति के नुकसान की वसूली की जाए। आपको बता दें कि सीए के विरोध के दौरान 19 दिसंबर को अचानक lucknow की सड़कों पर हिंसा भड़क उठी थी। पुराने lucknow से लेकर हजरतगंज तक हिंसक भीड़ ने जमकर उत्पात मचाया। पुलिस से लेकर मीडिया पर भी हमला हुआ। दर्जनों गाड़ियां फूंक दी गईं। पुलिस चौकी को भी आग के हवाले कर दिया गया था। इस घटना के बाद योगी आदित्यनाथ ने ऐलान किया कि किसी भी दोषी को नहीं बख्शेंगे। महीने भर में कई लोगों की गिरफ्तारियां हुई। जिला प्रशासन ने सीआरपीसी के तहत तिरपन आरोपियों से एक करोड़ इकसठ लाख रुपए की वसूली का नोटिस जारी किया, लेकिन वसूली में कुछ विधिक समस्याएं आ रही थी। इसी बात को ध्यान में रखते हुए सरकार ने दंगे के दौरान हिंसा के आरोपियों के पोस्टर भी लगाए थे, जिसे लेकर इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने आपत्ति जताई थी, पोस्टर हटाने का आदेश दिया था। इसके खिलाफ प्रदेश सरकार फिलहाल सर्वोच्च न्यायालय गई हुई है। आपको बता दें कि अब दिल्ली पुलिस भी दिल्ली हिंसा में हुए नुकसान की भरपाई उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ की सरकार के दंगाइयों से पैसा वसूली वाले फार्मूले से करने की तैयारी कर रही। जुर्माना नहीं देने पर आरोपी की संपत्ति कुर्क की जाएगी। पुलिस ने इसके लिए उच्च न्यायालय से एक क्लेम कमिश्नर नियुक्त करने की गुजारिश भी की है।
वहीं नागरिक संशोधन कानून को लेकर देश के विभिन्न हिस्सों हिस्सों में हुए प्रदर्शन से गुजरात भी अछूता नहीं रहा। प्रदर्शन के दौरान खंभात शहर में सांप्रदायिक दंगे हुए। अब गुजरात सरकार भी उत्तर प्रदेश की योगी सरकार की तरह दंगाइयों से नुकसान की वसूली की तैयारी में है। आपको बता दें कि जिस तरह से गुजरात, राजस्थान, हरियाणा में आरक्षण के नाम पर हरियाणा, पंजाब, दिल्ली, उत्तर प्रदेश में राम रहीम की सजा के विरोध में उत्तर प्रदेश के सहारनपुर में जातिगत उन्माद में अंधे होकर और हाल ही में सीए के विरोध के नाम पर देश भर में जबरदस्त हिंसा हुई और दंगाइयों ने सार्वजनिक व निजी संपत्ति को नुकसान पहुंचाया, वह बहुत चिंता का विषय है। ऐसी अराजकता को रोकने के लिए सरकार को कठोर कदम उठाना पड़ेगा, तभी देश में दंगा करने वाली अलोकतांत्रिक और अराजक मानसिकता पर लगाम लगाया जा सकेगा। आज बस इतना ही, धन्यवाद। Adhikar Express के नए वीडियो को देखने के लिए आप लाइक और सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटी को जरूर दबाएं और लोक सेवा अधिकारों की स्वतंत्र पत्रकारिता के लिए हमारी मदद करें।